अजीत अगरकर की अगुवाई वाली सीनियर पुरुष चयन समिति ने बुधवार को WEST INDIES के खिलाफ आगामी पांच मैचों की टी बीस सीरीज के लिए भारत की टीम का चयन किया। yashasvi jaiswal और तिलक वर्मा जैसे खिलाड़ियों को पहली बार टीम में शामिल किया गया है, जबकि अलीगढ़ के युवा बल्लेबाज RINKU सिंह को नजरअंदाज कर दिया गया है। टीम का नेतृत्व कप्तान hardikpandiya करेंगे, जबकि suryakumaryadav उपकप्तान होंगे। yashasvi jaiswal और तिलक वर्मा को पहली बार टी दो शून्य आई कॉल अप मिला। yashasvi और वर्मा दोनों ने क्रमशः राजस्थान रॉयल्स और मुंबई इंडियंस के लिए आईपीएल 2023 में शानदार प्रदर्शन किया। दूसरी ओर RINKU सिंह को इस सीजन में शानदार प्रदर्शन के बावजूद मौका नहीं मिला। आईपीएल सीजन नहीं उन्हें आगामी इमर्जिंग टीम्स एशिया कप के लिए चुना गया। वहीं संजू सैमसन की टीम में वापसी हुई है। इस बीच वरिष्ठ खिलाड़ी viratkohli और rohitsharma टी दो शून्य ई से चूक रहे हैं। WEST INDIES दौरे के लिए भारत की टी बीस team Ishan Kishan wicket keeper, shubmangill, yashasvi jaiswal, Tilak Varma, suryakumaryadav उपकप्तान, संजू सैमसन विकेट कीपर, hardikpandiya कप्तान, अक्षर पटेल, युजवेंद्र चहल, कुलदीप यादव, रवि बिश्नोई, अर्शदीप सिंह, उमरान मलिक, अवेश खान, मुकेश कुमार।